हेलो स्टुडेंट्स आयम वियल चोदरी टीम बोट नी CLC सीकर आयम ललिट सोनी टीम बोट नी CLC सीकर हाँ तो बटा स्वागत आपका CLC की गुरु नीती 180 वर्सेज 180 स्रेंकला में आज अपन डिसकस करेंगे प्लांट किंगडाम 4 जिसमें कुछ थोड़े बहुत क्यूशन फंजाई से रिलेट होंगे और बाकी मौस्टोफ क्यूशन अलगी से और कुछ एक क्यूशन ब्रायफाटा से देखे विटा कि प्रिवेस में अपने किंगडम फंजाई से रिलेटेड सारे क्यूशन अपने डि डिसकस करेंगे उसका पूरा डेस्क्रिप्शन किलीयर करके पूरा वीवरन किलीयर करके विटा आपने डिसकस करेंगे तो भिल्कुल आप NCRT को एकदम सीकेंस में लां-्टु-लांज बिटाऌक्र करें और आप समuitive किंगरण प्लांटी के अंदर जो डिबीजं से तो उसी सिक्वेंस से बिटा अपन चलेंगे तो देखेगा इस लेक्चर में अपन क्यूशन जो डिसकस कर रहे हैं हाँ तो बिटा देखेगा आपन यहाँ पर बात करते हैं कि जो अलगी है वह थैलोइड फोटो सिंटेटिक बिल्कुल इस्ट्रेक्चर है जनरली आप जानते हैं कि थैलोइड व्लॉड। अडेट और मेन इस चर्दिव हो रहते हैं जली आवासों में रहते हैं और मेराइन भी उसकता है और फ्रेश इस्ट्रेक्टर्स हैं कि उनके सेल्स में क्लोरोफिल पिगमेंट है जो सनलाइट को एंट्रेप करते हैं और आप समझ सकते हैं कि जो इनरजी फोम होती है उसको सुगर सिंतेसिस में यूज करते हैं अब आप जानते हैं कि कुछ अलगी अधर लिविंग और्गनिजम के साथ भी असोशेशन शो करते हैं जैसे कि अपन बात करें बहुत इंपोर्टेंट असोशेशन की जो एलगी और फंजाई का असोशेशन है जो है बिल्कुल जहां 100% आप जानते हैं कि ऑबलिगेट रिलेस सही कि शोबएलगी से यो सकता है और फंजाई में मोगांम के इसको अपना है माइकोट बिल्कुल वो आप जानते हैं इसको सबयाता है नो अब आप समझ सकते हैं कि यहां ऐलगी इस फूड प्रोवाइड करता है यह तो इसको फूड प्रोवाइड करता है तो यहां डोमिनेंट रोल किसका होता है और इसी के बेसिस पर रेप्रोडक्शन होता है हाँ तो उसको हैलोटिजम भी बोलते हैं यहां सोमीदास समंध होता है स Changing certainly यहां पर फंजाय इस यहां पर ऑलगी तो यह यहां लाइकेन तो हो सकता है फस्ट लेकिन मैकॉराईजा नहीं हो सकता है यहां लाइकेन है और यहां अंसर बिल्कुल तो according discussion answer will be third. यहां पर third answer आपका होगा अब आप देखेंगा नेक्स question हाँ देखें वड़ा question number second select pair of organism which contains cell wall without cellulose on their cell wall यह उन जीओं के युगम को आपको चैनित कीजिए जिनकी कोश्टी का बित्ती सलॉलोज रही तो होती है तो ध्यान दीजी करें बटाए कि जो नौन सलॉलोजिक सलॉल होती है एक तो आप जानते हैं कि मोनेरा किंगडम के मेंबर्स में होती है मोनेरा के अंदर peptido glycan यानि peptide, amino acid, glycan, sugar heteropolysaccharide होती है N-AG, N-A-S-T-L-glucosamine और N-AM, N-A-S-T-L-muramic acid और fungi की cell wall भी kaitin kaitin जो fungal cell wall है kaitin और kaitin या polysaccharide तो kaitin भी N-AG, N-A-S-T-L-glucosamine का polymer है तो यह दो kingdom है जहाँ non-cellologic cell wall present होती है तो यहाँ according option अगर पन देखें तो penicillium फंजाई है और rhizobium बैक्टिरिया है तो 100% यहाँ kaitin की और यहाँ peptido glycan की तो non-cellologic होगी mycoplasma में cell wall नहीं है no stock में है तो वो monerase related होता है peptido glycan है paramecium में cell wall नहीं है और nitrosomonas में peptido glycan की है और यहाँ देखेंगा कि east फंजाई है तो kaitin की है और plant cell में cellulogic cell wall है cellulog है उसमे तो यहाँ आप से पूछा non-cellologic तो according यहाँ जो pair set होगा 100% आपका question का answer क्या होगा first answer will be first question number 3 देखेंगा match the following column first and column second column first में यहाँ पर kingdom fungi है and kingdom planty है column second में अपन यहाँ पर बात करें तो sinusitic hyphy तो देखो बेटा आपने को पता है कि जो phycomicities fungi होते हैं उनकी structure इस तरीके से tube like होती है इसमें इस तरीके से nucleus present होते हैं लेकिन देखें यहाँ पर septa जो वा करते हैं वो यहाँ पर absent रहते हैं तो इसको हम लोग बोलते है sinusitic hyphy यह kingdom fungi का यहाँ पर character है वहाँ पर देखें का अपने बताया था ना कि जो phungal hyphy होता है या phungal filament होता है phycomicities में वो multi nucleated sinusitic condition होती है तो related किसे हो गया fungi से loose tissue level जो loose tissue level है अपने को पता है जो kingdom fungi है उसी का यहाँ पर यह क्या है character है क्योंकि वहाँ tissue organization जो सत्य उत्तक है वो तो होता नहीं है और जो phungal hyphy होते हैं कवक तंतू वो ऐसे मिलके कवक जाल mycelium बनाते हैं मतलब जो hyphy है वो एक दूसरे को पड़े रहते हैं loose tissue बनाते है loose tissue tissue की बात आपकी होगी तो वो भी किसे रिलेट हो गया fungi से रिलेट हो गया उसके बाद आप समझ सकते हैं तो tissues वगरा जो है जो organ level है यह start planting kingdom से होता है जो plants वगरा है उसमें root like structure stem like structure leaf like structure जो कि ब्राइव फाइटा में होता है and true root stem leaf यह teridophyta में होता है तो यह सब जो organ level है वो kingdom plant का character है यहाँ आप समझ सकते हैं कि first time plant में tissue organ से start from kingdom वो division ब्राइव फाइटा बिल्कुल और animal में तो आप जानते selentator से वो start हो गया था लेकिन tissue level plant में ब्राइव फाइटा से start होता cell wall होती है काइटीन की cell wall वो fungi में होती है और आप जानते हैं कि kingdom plant completely photosynthetic autotroph है लेन kingdom plant में कुछ एक-दो member ऐसे हैं जैसे कि कसकुट आपने अमरबेल की बात की परसाइट होती है तो परसलिए autotroph बागी mostly क्या होते है autotrophic यहाँ statement में आप देखेगा बेटा कि A से आपके relate हो गए first, second और fourth और B से relate हो गए third और fifth तो answer will be first तो देखे बड़ा question number four deuteromyces are different from escomycities deuteromyces जो है वो escomycities से different कैसे है formation of conedia तो साब conedia का formation जो है वो deuteromyces के अंदर भी होता है escomycities के अंदर भी होता है तो आप यहाँ पर कह सकते होगी है यह तो इस कांसर होनी पाएगा having septate mycelium तो septate mycelium जो है वो deuteromyces के अंदर भी होता है escomycities के अंदर भी होता है दोनों में जो यहाँ पर high fear उनमें septa पाए जाते हैं जो phungal IP है वो simple septate होता है और asexual spore तो deuteromy बनते हैं और asco के जो asexual spore manly क्या है तो common हो गया फिर आप देखें कि जो crozier formation है crozier formation यह only asco का character है asco के अंदर जब sexual reproduction होता है somato game होता है और जब die carryon आता है तो वहाँ आप जानते हैं कि crozier method के through di carryon form करते है फिर ascus ascus form करते हैं जहाँ केरियोगे मी होती है और फिर miosis होकर asco spore formation होता है तो crozier formation होता है asco का character है only और आप देखेगा कि absence of sexual reproduction तो आप जानते हैं कि deuteromycities में sexual reproduction absent है यानि वो phunzay imperfect ही कलाते है जबकि asco के अंदर क्या है प्रजेंट है according to this question answer will be क्या हो जाएगा next question देखेगा sir question number five following nimna sumilit कीजिए इधर यहाँ पर है rhizopus तो rhizopus यहाँ पर हम कह सकते हैं rhizopus को हम लोग बोलते है bread mold जो bread fungi है वह यहाँ पर rhizopus है यह रोटी पर उगता है black bread mold मत्तब यह रोटी के उपर उगता है वैसे bread को बनाने के लिए जीमिदार नहीं है bread को बनाने के लिए कोन जीमिदार है yeast responsible है agaricus mushroom जो है वह आप यहाँ पर कह सकते हो क्या है edible mushroom हो गया agaricus edible mushroom है paksinia graminis जो है जो कि basidiomycities का एक member है यह paksinia जो है rust disease cause करता है wheat के अंदर and saccharomyces cerevisi जो yeast है आप कह सकते हो yeast को बोलते है baker yeast क्योंकि यह यहाँ पर बेकरी वगरा में काम आते है bread का formation ही करता है बिल्कुल तो यहाँ देखिए गरिकस है और paksinia वह तो basidio के member है बढ़ एगरिकस तो आप समझ सकते हैं कि rhizopus आपका first आपका M से match हुआ और फिर आप समझ सकते हैं कि जो second है वो K से match हो गया वो K से match हो गया तो first M second K third आपका किसे match हो रहा है L से और fourth किसी हो रहा है N से according to discussion answer यहाँ पर बिल्कुल सही answer है हाँ तो देख लिए उड़ा question number six select the wrong statement for ascomacities तो आप समझ सकते हैं कि ascomacities जो sec fungi जिनको अपन बोलते हैं और sec fungi इन से related होते हैं morals, buffles, truffles generally आप बात करते हैं कि जो ascomacities के member होते हैं वो saprophytic भी है मरतोबजी भी है decomposer तो ही है parasitic भी कुछ है और coffrophyllis यह सबसे important बात कि on dung अगर गोबर पर जो फंजाई उगती है उसको आप कहते हैं coffrophyllis और अगर अपन growing on dung अगर अपन इसमें first priority दें on dung की coffrophyllis तो first priority यहाँ पर आपन देते हैं ascomacities first priority अपन asco सबसे ज़्यादा उगने वाले फंजाई यहाँ पर ascomacities और second priority यहाँ पर होती है phycomacities आप समझ रहे हैं कि यह option आपका correct है जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ जैसे seprophatic का अपन एक्जामपल दें तो penicillium हो गया और जैसे अपने बात दें कि more kela seprophatic हो गया अगर अपनी यहाँ decomposer जो एक्जामपल दें तो उसमें most of species आपकी decomposer है parasitic का यहाँ पर अपन एक्जामपल दें ascomacities से वैसे कमी related होते है parasitic लेकिन यहाँ अपन बात करें कुछ एक एक एक्जामपल आपके यहाँ पर होते हैं जो parasitic nature के होते हैं जिसमें aspergillus किस species है clear और यह आपका coferophilus हो गया आप देखेगा कि asexual reproduction tag plus by juice spore और eplaner spore देखेगा वहाँ NCIAT में लिखर का है कि juice spore होते हैं वो motile spore होते हैं और eplaner spore non motile तो asexual spore बनते हैं कौन इडिया तो आप समझ रहे हैं कि यह आपका wrong statement हो जाएगा इससे relate नहीं होगा clear और बाकी देखा कि asco spore are produced endogenously in ascus हाँ जब इनमे sexual reproduction होता है somato game होती है तो जब ascus form होता है तो उसके inside आप जानते केरियोगेमी होती है फिर तो ascus में asco spore endogenously arranged होते हैं linear बिल्कुल रेखी रूप में तो यह भी आपका correct है यह भी relate हो गया और aspergillus contain asco carb during sexual reproduction तो आप जानते हैं कि asco my status most of member में fruiting body बनती है बिल्कुल जिसको आप क्या कहते हैं asco carb बिल्कुल हना तो आप जानते हैं प्रजेंट होती है aspergillus में प्रजेंट होती है यह भी correct हो गया तो यहां पर answer is question का हो क्या हो गया second answer will be second next question आप देखेगा question number seven how many given members of fungi are include in basidiomycetis, basidiomycetis में यहां पर कॉल से member है तो यहां पर दे रखा है colitotrichum यह यहां पर आप कहसे हो deuteromycetis जो इसका member हो गया alternate area जो है यह भी यहां पर member हो गया deuteromycetis का mucer जो है वह phycomacetis का austila go यहां पर जो है basidiomycetis अगेरिकस mushroom जो है वह भी basidiomycetis का है paksinia भी member किसका है pleviceps यहां पर escomacetis का 1, 2, 3 यह यहां पर 3 member obesidiomycetis का 4 हो गया next question question number 8 cell wall of algae made up of following component जो algae in algae की cell wall किसे बनती है तो algae जो है basically plant kingdom में आते हैं अब plant kingdom के अंदर जो higher plants है उनमें भी cellulose है और जो lower plants है उनमें भी cellulose है लेकिन यहां पर cellulose के साथ में होता है galactans, manans and minerals और mineral से यहां पर कुन सा होगा calcium carbonate होगा तो first यहां पर इसका correct answer है second option है cellulose, hemi cellulose plants वगरा में होते हैं इसके लावा third option यहां पर है hemi cellulose, pactin, calcium carbonate, protein यह भी नहीं होगा fourth option यहां पर है cellulose, manans, calcium pacted calcium pacted वगरा किस में होते हैं लेकिन साथ में आप जानते हैं कि galactan, manan and minerals और यहां पर बात करें जैसे आगे पर बात करेंगे according this question answer will be first next question question number 9 isogamous sexual reproduction in algae found in cellulose, sae वालों में सम्हुक्मकी लेंगिक प्रजनल पाया जाता है सिंगेमी सिंगेमी का मीन होता है कि two type के जो gametes gametes का fusion होता है haploid gametes का fusion होता है और आप जानते हैं कि क्या form होता है? diploid zygote form होता है अब जो gamete fuse हो रहे है अगर यह gamete similar size के हो तो यह flagellated भी हो सकते हैं बट similar size के? मतलब size similar हो अब वो flagellated भी हो सकते हैं, non-flagellated भी हो सकते हैं clamidomonas में बिलकुल और non-flagellated आपके होते हैं किसमें spiral gyarai अगे अंदर तो यह आपके आपको आपको वहाँ type of sexual reproduction वहाँ कर रखे हैं, तो देखेगा कि clamidomonas में ISOGAMY होती है लेकिन flagellated और walworks में UGAMY होती है और clamidomonas और spirogyra clamidomonas में भी ISOGAMY होती है spirogyra में भी क्यूशन दो बार NEET में 2013 और 2014 2013 और 2014 कि spirogyra में आपके होती है non-flagellated isogamy दोनों गेपेट similar size के होते है और flagella नहीं होते है non-flagellated isogamy होती है spirogyra और flagellated किसमे होती है clamidomonas में यह correct answer हो गया walworks में UGAMY होती है और आप जानते sargassum or clamidomonas sargassum brown algae है यह नहीं होगा according discussion answer will be second next आप देखेगा question number 10 which of the following group include as member of brown algae brown algae की member यहाँ पे कोण से है fucus यहाँ पर जो है dictiota जो है यह brown algae का है porphyra यहाँ पर जो है red algae porphyra red algae red algae leminaria brown algae fucus brown algae dictiota यह group आपका हो गया 100% और porphyra यहाँ पर किसमें हो गया red algae में हो गया ectocarpus brown algae है poly syphonia भी कोई हो गया red algae हो गया red algae हो गया red algae हो तो यहाँ पर सही answer हो गया third completely आपको यहाँ जो member आपसे पुछे हो पूरे brown algae से रिलेट होने चाहिए तो fucus laminaria dictiota यह सब इसे रिलेट होते हैं जो होते हैं यह आपके होते हैं फियोफाइस फियोफाइस से होते हैं brown algae से होते हैं answer will be correct answer यहाँ पर 3 चला गया next question देखेगा question number 11 how many given algae have chlorophyll A and chlorophyll B in their plant body मतलब इनकी plant body में A and B है तो आपको पता है कि जो green algae होते हैं उनमे chlorophyll A, chlorophyll B होता है और जो brown algae है chlorophyll A, chlorophyll C होता है और जो red algae है उनमे chlorophyll A, chlorophyll D होता है मैं अपन सुरू से कह रहे हैं कि अर्थ के उपर जो भी oxy photosynthesis show करते हैं यानि जो भी oxy photosynthesis करते हैं उक्षी प्रकास अंसलेशन प्रदसित करते हैं उन सब के अंदर chlorophyll A तो है तो भी उनिवर्सल BGA से लेकर higher plant तक जो भी photosynthesis perform करता है chlorophyll A तो उनिवर्सल हो गया साथ में आप जानते हैं कि जो accessory pigment के form में जैसे कि green algae में higher plant की तरह है chlorophyll A और B यानि यूगलेनोइड green algae और higher plant जो plants होते हैं उनके अंदर आपका होता chlorophyll A और B brown algae में chlorophyll AC red algae में chlorophyll AD अब यहां पर आपसे पुछाए chlorophyll AB तो जो भी green algae से related होंगे लेमिनेरिया में brown algae है AC आप समझ सकते हैं कि कारा हो जाएगा फ्यूकस में नहीं AC brown algae है wall walks हो जाएगा green algae है polys hyphonia में AD नहीं होगा और आप समझ सकते हैं कि chlorophyll A और B ectocarpus नहीं होगा brown algae है और आप समझ सकते हैं Dictiota B नहीं होगा clamidomonas हो जाएगा eulothrix हो जाएगा मतलब जो green algae के मेंबर है उसमें chlorophyll A A और B और आप समझ सकते हैं कि जो algae का classification करते हैं तो manly the classification of algae based on photosynthetic pigments type of pigment अगर सबसे important पूछ ले जाए और वैसे आप जानते हो second पर अपन लेते हैं यहां पर बहुत सारे आते हैं cell wall भी आते हैं store food की बाते हैं तो आप समझ रहे हैं कि यहां पर आपका question का answer है वो क्या हो गया five यहां से relate हो गया three answer आपका हो गया बिल्कुल question number 12 which is not true about agar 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 के बारे में क्या सही नहीं है first of all तो अपन देखते हैं कि agar agar होता है वो red algae से obtained होता है यह CBAC 2009 में सर्क्यूशन आया gilladium और gracilaria तो gilladium और gracilaria की cell wall से किसको obtained किया गया agar agar आप समझ सकते हैं कि agar agar एक best imbibent है सबसे अच्छा अंतचुशक यह एक ऐड्रो कॉलाइडर जो सबसे ज़्यादा water को hold कर सकता है जल को धरन कर सकता है जो imbibition capacity सबसे ज़्यादा है सबसे ज़्यादा है तो आप समझ सकते हैं it obtained from red algae बिल्कुल सही है gilladium और gracilalia जो red algae से related है बिल्कुल आप समझ सकते हैं it used to grow on microbes आप समझ सकते हैं microbiology labs होती है वहां culture media यानि जो संवर्दन माध्यम है वो इसका बनाया जाता है और उसके उपर bacteria की culturing करवाई जाती है तो ये भी आपका correct है it used to make ice cream and jelly एगार-एगार को jelly मेरा ice cream में mix किया जाता है क्योंकि hydrocollide है और आपन समझ सकते हैं जो red algae है उनकी cellulol होती है cellulose और poly sulfur ester sulponic acid होता है आप जाने केरागीन होता है और वहाँ एगार-एगार होता है जबकि brown algae की cellulol है वह आपकी होती है cellulose plus poly non-sulph rester जो algene होता है तो ये जो दोनों की cellulol से hydrocollide opt-en होते हैं उनको ice cream में और इनमे viscosity को स्यांता को बढ़ने के लिए जो saving cream होती है ये परसादन की जितने भी सामगिरियां होती है उनके अंदर mix किया जाता है तो ये भी correct है it used as food supplement even by space travel ये wrong है क्योंकि space travelers अपने साथ में किसको लेकर गएते chlorella तो chlorella वहाँ उनको food supplement के लिए भी use हो रहा था और भोजन के संपुरक के रुप में भी और साथ-साथ में आप जानते हैं कि वह oxygen की supply भी वहाँ दे रहा था तो वह तो आप समझ सकते हैं कि chlorella जिससे eukeretic unisadal algae है अगर eukeret में आपन देखें तो इससे most of protein obtain आपका होता है तो space travelers तो उसको यूज किया था था यहां wrong हो गया तो आप समझ रहें कि not true about agar agar तो answer will be 4 answer यहां पर 4 हो गया next आप देखेगा question number 13 beside pedifield azola and marsilia cyanobacteria are also found inside vegetative part धान के खेतों में azola marsilia के अत्रित नील हरी सिवाल किस पादप के काईक भाग में उपस्तित होते हैं तो आप जानते हैं कि भी अपने का कि azola जो aquatic फर्ण है bio fertilizer use होता है azola की जो leaves होती है उसमें आपका होता है ana bina azoli जो चावली की उपज़ को बढ़ा देता है वैसे आपन देखते हैं कि जो cycus होता है cycus plant उसमें जो man root system होता है side में आपकी बनती है coralloid roots तो coralloid root के अंदर यह association होता है BGA का ana bina cycadia no stock association होता है किसमें coral root में तो देखेगा कि pinus में आप समझें नील हरी सिवाल का कोई association नहीं है और cycus में association है equisitum में नहीं है और silotum में नहीं है तो आप समझ सकते हैं कि यह coralloid root होती है बिल्कुल specialized जो root होती है coralloid root तो यह आप जानते किसमें cycus में next question देखेगा sir question number 14 manitol is reserve of food of following algae जो manitol है वो कौन सा algae में तो कुछ नहीं simple सी बात है जो brown algae है उस brown algae के अंदर जो storage food है manitol है बिल्कुल जो example होगा brown algae का विसकांसर हो जाएगा gracilaria gracilaria जो है रेड algae है बिल्कुल fucus यहां पर brown algae है polysiphonia आप कह सकते हो red algae है ectocarpus brown algae ectocarpus brown algae dictiota brown algae porphyra red algae polysiphonia red algae ectocarpus dictiota यहां पर जो है यह brown algae है और जिनके अंदर reserve food है वो manitol है manitol algae का classification में photogenic pigment store food cell wall composition बिल्कुल तो laminarian manitol store food है वो किसका है brown algae तो यह बहुत अच्छा question जो neat exam में भी आयता next आप देखेगा question number 15 identify the following given diagram नीचे दिये गए चित्रों की सही पहिचान कीजिए सब से पहले Michael just figure जो बिल्कुल सिक्वेंस में बिल्कुल Green algae, आप जानते हैं कि filamentus भी तो unbranched होते हैं, लेकिन कारा वहाँ पर filamentus branched है, और असने बताया कि laminaria है, वो fucus है, और porphyra, brown algae तो सारे के सारे क्या होते हैं, filamentus branched, तो यहाँ पर according discussion answer will be second, कारा, laminaria, fucus, porphyra, next question आप देखेगा, question number 16, how many statements are right for given figure, यहाँ पर जो figure है, वो किसका है, fucus का यह figure है, जो कि brown algae है, इसके बार में देखते हैं, कौन से कौन से statement है, it includes the brown algae, बिल्कुल correct है, it represent diplomatic life cycle, यह fucus का बहुती, आप कह सकते हो, अच्छा character है, जो काफी important है, fucus जो है, उसमें diplomatic life cycle होता है, it contains chlorophyll A and chlorophyll D, gentophyll, fucus जो है, व ब्राउन एलगी में chlorophyll A के साथ, chlorophyll D नहीं होता, chlorophyll C यहाँ पर होता है, और यहाँ पर fuco-genthine होता है, which responsible for provide brown color, and D यहाँ पर है, its gametes are piriform, pure shaped, जो है, इनके algae है, have unequal flagella, यहाँ पर कह सकते हो, brown algae है, उसका character हो गया, its reserve food present in the form of floridian stars, यह यहाँ पर आप कह सकते हो, जो red algae है, उसका character है, तो यहाँ पर पुछा इसने, कितने statement यहाँ पर right है, तो यहाँ पर होगे आपने, A, A, उसके बाद B, B, और आपका D, बिल्कुल, तो यहाँ पर तीन statement आपके होगे, 4th answer आपका होगे, 4th यहाँ पर होगया, by CDC बात है, कि अभी अपने बतायाता है, कि brown algae, store food, laminarian manitole है, और यह आपका fucus है, तो उसके अंदर आप जानते हैं, कि भी gamit pyreform, जो नास्पती आकार के बनते हैं, और जो नास्पती आकार के, फ्लेजिला होते हैं, वहाँ हेट्रो कॉंट, फ्लेजिला होते हैं, ऐसे, एक आप जानते हैं, कि soft होता है, एक tencel होता है, और यह pyreform basis पे आपके जो unequal फ्लेजिला होते हैं, आप नेक्स देखेगा, question number 17, hydrocolloids are substances which have water holding property found in outer wall of algae like, जो hydrocolloids है, जो water को अपने अंदर hold कर देते हैं, वो कौन से कौन से यहाँ पर algae की cell wall में होता है, देखते हैं, तो basically hydrocolloids हो है, वो character होता है, एक तो brown algae का, और एक red algae, बिल्कुल, तो यह यहाँ पर हो गया, geladium, बिल्कुल यहाँ यहाँ पर कौन सा हो गया, red algae, red algae हो गया, एक्टो कारपस यहाँ पर जो है, वो कौन सा हो गया, brown algae है, और polysiphone हो नहीं, red algae है, तो all of these is cancer हो जाएगा, answer will be 4, सीदी सी बात है अब अपने पहले डिसकस कर चुके हैं, कि जो hydrocolloids है, वो character किसका है, brown algae और red algae की cellulose है, वो cellulose और polysiphone पर ester, जो कहरागीन है, यह अगार-अगार है, अभी अपने डिसकस किया, तो दोनों में hydrocolloids होता है, और hydrocolloids क्या करते हैं, कि जल को धरन करने के उन नेक्स्ट आप देखेगा, question number 18, read carefully to the given statements about algae and choose the correct option, maximum variation in shape of chloroplast found in green algae, बिल्कुल सही है, green algae के अंदर जो chloroplast है, वो आपके सेक्टियों कप नुमा हो सकते हैं, प्लेट नुमा हो सकते हैं, जालिकावत, reticulated भी यहां पर हो सकते हैं, मेखलाकार गडल शेप भी हो सकते हैं, जैसे प्लोनी में होता है, या यूलो थ्रिक्स की अपन बात कर लेते हैं, और वहाँ, spiral sap होता है, तो वहाँ variation होती है, जो chloroplast की shape में, clear, और kelp में reach a height of 100 meters, बिल्कुल, kelp जो है, ब्राउन एलगी है, इसकी height 100 meter तक हो सकती है, floridian starch is very similar to amylopectin and glycogen in structure, बिल्कुल सही है, बिल्कुल जो floridian starch होता है, वो primitive carbohydrate है, बिल्कुल, और वो amylopectin and glycogen की तरह का है, साकित है, बिल्कुल, तो ये red algae का store food है, जैसे synofacin starch होता है, BGA का, वैसे floridian starch किसका है, red algae का है, बिल्कुल, क्ले माइडो मोनास, represent all three type of sex reproduction, बिल्कुल, आईसोगेमस, और उगेमस, क्ले मोनास की जो अल जो species है, वो इन gamits के आप कह सकते है, evolution show करती है, इसोगेमस भी है, एनाईसोगेमस भी है, उगेमस भी है, यहां clear कर देते हैं, जैसे clay माइडो मोनास, d-berinum करता है, आईसोगेमी, बिल्कुल, clay माइडो मोनास, जो brownie है, वो करता है, एनाईसोगेमी, और clay माइडो मोनास, koki ph फेरा जो शो करता है उगेमी, तो sexual reproduction के जो evolution को शो किया था, जे विकास को दर्साया था, वो किसने दर्साया था, claim item मुना था, तो आप समझ सकते हैं कि given statement about algae, correct आपको option करना है, तो देखेगा कि first भी correct है, second भी correct है, third भी correct है, fourth भी correct है, तो आप समझ सकते हैं कि all are correct, बिल्कुल, next question देखेगा, question number 19, group of algae perform asexual and sexual reproduction by non-motile spores, तो आपको पता है कि जो non-motile spore है, तो बनते हैं, red algae के अंदर और जो green algae है, उसमें आप का सिर्थ जो यहाँ पर spiral gara है, उसके अंदर भी होते हैं, non-motile spore, बिल्कुल, देखते हैं इसमें, युलो त्रिक्स जो है, वो आप कहा सकते हो, क्या है यहाँ पर, green algae है, यह motile spore वाला होता है, spiro gara non-motile है, porphyra non-motile है, spiro gara non-motile, laminaria, laminaria यहाँ पर जो है, आप कहा सकते हो, brown algae के अंदर आ गया, उसमें motile होते हैं, poly syphonia, यह आता है, red algae के अंदर, तो कैसा हो गया यह motile, यहाँ पर हो गया, poly syphonia, red algae है, non-motile, porphyra, non-motile, spiro gara, green algae है, लेकिन फिर भी यह क्या होता है, non-motile, और ectocarpus, dicteota, brown algae के हैं, geladium, आप कहा सकते, red algae के गया, यह non-motile हो गया, तो बिलकुल यहाँ पर जो, answer will be third, next आप देखेगा, question number 20, match the following column, first and second, दोनों को अपने को यहाँ स आप का होना, सर यह character किस्का है? Brown algae का है, बिलकुल, तो यहाँ पे जो brown algae है, वो आगया, leminary यहाँ पर क्या है? Brown algae है, वो भी आजाएगा, जो है, बिलकुल, और जो red algae है, वहाँ, porepire, वॉर von228, equal, epicalござela, यह green algae है, बिलकुल, green algae का, बहें देखेगा कि फ्लेजिला या तो green algae या brown में red algae की life cycle में तो mutual structure ही नी बहुत अब जो green algae है वहाँ two से लेकर 8 फ्लेजिला हो सकते हैं लेकिन सारे के सारे फ्लेजिला iso count यानि iso count होंगे लंबाई में समान होंगे समान होंगे iso count होंगे टू से लेकर 8 तक होँए फ्लेजिला हो सकते है यापिकल पोजिशन पर होंगे लेकिन ब्राउन algae के गाहं अंदरपन देखते है कि जो फ्लेजिला होता हो लेटरल पोजिशन पे होते हैं उपाइटरल होते हैं ये आपके ये स्वेर्ट करते हैं लिवर आपका मैच हो गया, 1st and 5th, तो 1st and 5th एक ओप्शन में, इस 2nd ओप्शन में, फिर B से आप देख लिएगा, Sir, B, B से कोड़ मैच हो रहा है, 6, 6 मैच हो रहा है, C से 1st मैच हो रहा है, D से 3rd मैच हो रहा है, तो correct answer यहां पर 2nd हो गया, आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखेगा, question number 21, about 70 species of marine algae are used as food, but out of them, which of some are following, तो बिल्कुल NCRT की लाइन है, पोरफाइरा, यहां पर जो है, पोरफाइरा, सर्गासम, लेमिनेरिया, यह यहां प्रेसी species जिनका हम as a food, supplement income, यूज करते हैं, बिल्कुल, तो यहां आप समझ सकते हैं, कि वो NCRT line लिख रहे हैं, कि पोरफाइरा समेत, 70 ऐसी प्रजाती हैं, समुंदरी, जो खाने योगे, एलगी हैं, उनको आप जानते हैं कि एजे, seafood, उनको यूज किया जाता है, तो पोरफाइरा, सर्गासम, और लेमिनेरिया, तो बिल्कुल करेक्ट है, answer will be second, हाँ तो देखे बड़ा, question number 22, पाइरेनोइड are found in following pair of plant, तो देखे जो पाइरेनोइड होते हैं, वो आप जानते है आप समझ सकते हैं कि सेंटर पर प्रोटीन पार्टिकल होता है, सेंटर जो इसका पार्ट होता है, और सराउंडिंग, सराउंडिंग इसके अपन देखते हैं, कि यह स्टार्च सीथ होती है, तो यह जो ग्रीन अलगी का स्टोर फूड होता है, स्टार्च, उसके स्टोरेज क जो आप जानते हिए हौरन वर्ट उते हैं तो फिरल्स के घलफ रोल यह पाया जा सकता वाकिए लाइए कि पाया जाना या तो ग्रीन अलगी का एदित्ति लक्षण है या एंथोसिरोस इसके लाग कहीं पर पायरेनोइड नहीं होती है और पायरेनोइड इस्ट्रेक्ट से क्यूशन नीट में कई बार आ चुका है तो इसको बहुत अच्छे से आप करें क्यूशन का आपका आप डेखिएगा बेश्चु ग्रेट वेरियेशन इस इस इंड फ्रॉम बिल्कुल व्र्गोरेंस ओफ मेनिटोल फ्रॉंड इस फोटो सिंंथियेटिक और और लॉप्लांट तो बिल्कुल अपन यहांपे कह सकते हैं यह साध्य क्रेक्टर किसके ब्राउट एलगी के अंद दिया तो यहां पे convert होता है यहां पर आफ जानते है ऑफ हु़ी ऐसे अपने gerekा थार लिखा बिलकुल फिर आप यह नहीं बता दिया था कि मैनिटो लेमिनेरियन बिल्कुल बिल्कुल अपने बाद कि थिया पने लिकुल आप नेक्स्ट आप देखेगा च्छिंट नमबर 24 पिगमेंट्स प्रेजेंट इन युलो थिक्स युलो थिक्स में कौन से वर्णक पाए जाते हैं तो यहां पर ग्र यह फाइको बिलिन्स या तो साइनो बैक्टीरिया में है और या रेड एलगी में इसके लोग कहीं नहीं होते हैं और फाइको बिलिन के दो टाइप होते हैं फाइको साइनीन जो ब्लू ग्रिन कलर के लिए होता है एक्सेस में होता है ब्लू ग्रिन एलगी में एक आपका हो B, Carotene, Gentophyll, यह बिल्कुल correct है, बिल्कुल, और Chlorophyll A and Phucogenthin, यह भी नहीं हो सकता, तो answer will be third, next आप देखेगा, question number 25, How many given members have Ugemas, have Ugemas, sexual reproduction, किसमें यहाँ पर advanced condition है, किसमें Ugemas condition पाई जाती है, बिल्कुल अपन यहाँ पर देखते हैं, वोलवोक्स, यहाँ पर जो है, बिल्कुल अपन कह सकते है, Ugemas condition पाई जाती है, आगे अपन इसमें यहाँ पर देखते है, Yulothrix, यहाँ पर नहीं पाई जात जाती है, कारा, कारा में आप जानते हैं, Ugemas होता है, Ugemas condition पाई जाती है, और claim IDOMOLAS जो है, यहाँ तो तिनो टाइप की condition पाई जाती है, इसकी species में हो सकता है, Ugema, बिल्कुल, हो सकता है, यहाँ पर यहाँ पर यह, and Spirogyra, इसमें नहीं होगा, बिल्कुल, तो अपन box, कारा, और claim IDOMOLAS की species, तो यहाँ परांश पर आपका हो गया, बिल्कुल, लाइन टो लाइन कुजिशन है, नेक्स, भई, आप देखेगा, कि एक ISO गेमी होती है, जहाँ युगमक समान आकार के हो, बिल्कुल, चाहे वो flagellated हो, और चाहे वो non-flagellated हो, flagellated claim IDOMOLAS की species में, नोन-flagellated spirogaram, बिल्कुल, एन ISO गेमी में होती है कि अनिक्वल साइज हो, बिल्कुल, और उगेमी में अनिक्वल साइज भी हो, और male gamit small और motile हो, और female gamit large हो, और non-motile हो, तो next आप question देखेगा, question number 26, select incorrect statement in respect of red algae, red algae के बारे में यहाँ पर अपने गलत का selection करना है, non-motile female gamit बिल्कुल, आपने यहाँ पर कह सकते हैं, यहाँ पर जो female gamit है, non-motile होता है, बही, जो red algae है, उसके life में तो कोई motile है ही नहीं नहीं, वहाँ तो, चाए male हो, चाए female, दोनों ही gamit होते है, non-motile होते है, लेकि red algae में उगेमी होती है, बिल्कुल, क्योंकि वहाँ वह आप जा जानते हैं कि यहाँ ispremesia है, बिल्कुल, यहाँ से जो male gamit होता है, वो attract होता है, और फिर यहाँ जाकर fuge होता है, और फिर यहाँ जाकर egg cell से fuge होता है, बिल्कुल, तो वहाँ advanced type का sexual reproduction, लेकिन आप समझ सकते हैं, कि non-motile condition होती है, clear, तो यह आपका correct हो गया, oogamous sex solar production, बिल्कुल, अपने यहाँ पर कह सकते हैं, motile and flagellated male gamit fuse with larger and non-motile female gamit, तो motile structure तो red algae के अंदर होती ही नहीं होती ही है, बिल्कुल है, प्री-dominance of R5-Erythrine, इंदेर बिल्कुल सही है, यहाँ पर जो red algae का red color है, वो आता ही है, R5-Erythrine के बज़े से, बिल्कुल, तो आप समझ सकते हैं कि, बही वहाँ आपका जो सबसे बड़ा confusion है, बच्चे बार-बार पूछते हैं, कि इसका मला तो male gamit motile होना चाहिए, बिल्कुल, और ऐसे female gamit non-motile है, बिल्कुल, आपको बतातू कि angiosperm में भी तो oogamy होती है, वहाँ भी जो male gamit होते है, वो non-motile होते ह बिल्कुल, यहाँ क्या होगा कि, जो spermesia मैंने आपको बताया, तो यह trichokine को secret करेगी chemical, इसको attack करेगी, बिल्कुल, इसकी wall से fuse हो जाएगा, और फिर excel तक जाएगा, बिल्कुल, तो यहाँ motile होता हो, फिर भी oogamy, वहाँ पर होती है, oogamy पाई जाती है, इसलिए अपने इस question का answer यह हो गया, बहुत अच्छा question है, बिल्कुल, नेक्स्ट आप देखेगा, question no.27, flagellated cells are absent in the life cycle of flagellated structure जो है, वो एक तो absent होती है, red algae के अंदर, और एक cyano, bacteria के अंदर, बार-बार बात कुर चुके हैं कि दो की life cycle में, BGA और red algae, इनके life cycle में कोई motile structure होती ही नहीं, ब और red algae में, asexual spore तो absent होते हैं, और जो sexual reproduction के दोरान आप जानते हैं कि वान non-motile gamit होते हैं, इसलिए दोनों के life में कोई motile structure नहीं होती है, option आप आप देख लेते हैं, BGA लेकिन ब्राउन algae, नहीं होगा, red algae and green algae, नहीं होगा, green algae and brown algae, नहीं होगा, red algae and BGA, बिल्कुल, correct answer आप question number 28, which is the wrong statement for agar agar, it is obtained from red algae, तो बिल्कुल अपनी यहाँ पर कैसे हैं, red algae से आता है, it used in medium during micro propagation, micro propagation का मतलब होता है, culture medium के अंदर, जो ex plant होता है, उस ex plant से बहुत सारे चोटे-चोटे plants को हम form करें, उसे हम लोग बोलते है, micro propagation, बिल्कुल यूज़ करते हैं, culture medium में, it obtained from mostly fresh water algae, बिल्कुल सही है, अपने कहाता है कि जो agar agar होता है, वो red algae से obtained होता है, तो आप समझ रहे है, तो यहाँ पर यहाँ पर answer हो जाएगा, it used to make ice cream, ice cream के formation के लिए अपन agar agar का use यहाँ पर हो जाते हैं, तो यहाँ रोंग statement आप सब्सक्राइब यह रोंग हो गया, क्योंकि red algae के लिखर के anxiety में, कि वो mostly marine है और warmer areas में, समुंदर के गरम स्तनों में पाए जाते हैं, तो यह आपका रोंग हो जाएगा, answer will be third, next आप देखेगा question number 29, blue green algae are not included along with true algae, हमने जो blue green algae है, उसको true algae में क्यों नहीं रखा है, तो इसका बिल्कुल सटीक answer होता है, कि वो prokaryotic होता है, जो prokaryotic organization है, उसको पन मोनेरा में नुक्लूडी करते है, CDC बात है, तो they are mostly nitrogen fixing, यह को reason नहीं इसका, they show symbiosis, they are terrestrial, और they lack membrane bound organism, तो यह membrane bound organism का जो character हो किसका है, prokaryotic organization का character है, बिल्कुल, और जो prokaryotic organization शो करते हैं, उनमें well defined nucleus भी नहीं होता है, क्योंकि nuclear envelope नहीं होता है, बिल्कुल, और nucleoid वहाँ पर होता है, Naked, DA, Circular, DNA, नगन, धिसुत्री वर्ताकार, DNA, तो आप समझ सकते हैं कि, lack membrane bound organelles, यह उसी का character, तो answer आपका क्या हो जाएगा, 4, इसका बिल्कुल सही answer है, next question देखेगा, question number 30, identify P and Q from the following given, तो यहाँ पर जो P है, वो किसका diagram है, claim itemology का diagram है, और यहाँ प यह यह लो, answer क्या हो जाएगा, 4, बिल्कुल, तो यहाँ आपका answer हो गया, next आप देखेगा, question number 31, अगार अगार is one of the commercial products obtained from and are used to grow microbes and in preparation of ice cream and jellies, तो अगार अगार जो है, हम इसको किसे उप्टेंड करते हैं, जो रेड अलगी के member है, जो रेड अलगी के member है, जिलेड अगार अपने उप्टेंड करते हैं, तो यह correct answer इसका first ही है, बाकी कुछ भी नहीं है, next आप देखेगा, question number 32, मैजदा following, सुमेलित कीजिए, तो देखेगा कि chloroplast और organism, तो सर अपने discuss किया था, कि जो chloroplast अपने shape में variation show करता है, विविन आकरती कि जो chloroplast है, वो green algae के अंदर पाए जाते हैं, और वैसे algae के अंदर chloroplast अपने shape size में vary करता ही है, अपना higher plant की बात करें, मीजोफिल cell की तो वहाँ all sap, जो आपका chloroplast होता है, जो आप diagram पड़ते हैं, मीजोफिल cell के chloroplast की बात करते हैं, तो यहाँ देखेगा कि जो star sap होता है, तारा आकरती का, तो star sap होता है, जिगनी मा के अंदर, girdle sap, मेकला कार, जो अपनी kolar होती है न, kolar, उस आकार का होता है, यूलो थ्रिक्स में, सने से बिता, आप समझ रहें कि reticulate, जाली कवत, तो udogonium के अंदर होता है, और ribbon sap, फिता करती, आप जानते हैं, कि यहाँ इसपाइरोगारा में होता है, और cup sap, claim item में होता है, तो देखेगा कि यहाँ पर जो first है, तो first से आपका match कर रहा है B, और आप जानते हैं कि second है, तो second में आपका है D, तो आप जानते हैं कि first का B, second का D, और third आपका है, third से आपका A, तो 3rd आप समझ सकते हैं कि फिर इसमें आपका जाएगा आप जानते 1st B, 2nd D, 3rd A, फिर आप 4th का देखिएगा, 4th का E, तो आप समझ रहें कि E इसमें है तो 2nd option यहां पर correct होगा, बिल्कुल, आपको match करना है, सारे question आपको match करने वाले होते हैं, आप समझ रहें, next आप देख अगले lecture में भी discuss करेंगी, बहुत अच्छे लिए उलपे, तो ध्यान दीजिएगा कि algae, बेटा, algae multicellular है, filamentous है, यानि थैलोइड, photosynthetic है, बिल्कुल, लेकिन इनके अंदर जो cells है, और टीशू organization form नहीं कर पाई, यानि जो टीशू organization होता है, वो algae में क्या होता है, absent होता है, और ब्रायोफाइटा में, first time plant में, टीशू organization क्या होआ, present होआ, टीशू organization present होआ, ब्रायोफाइटा के अंदर, के लिए आप समझ सकते हैं, कि यहाँ tissue organization present होता है, आप समझ सकते हैं, कि algae के जो sex organ होते हैं, वो unicellular होते हैं, विर्कुल सार, और non-jacketed, यानि उनके उपर बंद आवरन नहीं होता, jacket layer नहीं होती है, non-jacketed होते हैं, लेकिन ब्रायोफाइटा के जो sex organ होते हैं, वो multi-cellular, jacketed होते हैं, और algae में यहाँ पर exception भी था, कारा, कारा जो है, वो ब्रायोफाइटा के तरह होता है, जिसके sex organ, और ब्रायोफाइटा में N3DR की गोनियां, जो sex organ होते है तो यह सारी बाते हैं अपन बात करेंगे, तो देखेगा, कि सेवाल ब्रायोफाइटा से निमन को रखने में भी नहीं है, तो यह पहली लाइन आगी, naked sex organ, यहाँ आप देखें कि यूनिसल्दर non-jacketed, तो naked sex organ, नगन लेंगी कंग होगे, यहाँ से, पिर देखें कि sex organ covered with sterile covering तो sterile covering तो ब्रायोफाइटा में होती है, algae में नहीं होती है, जो jacketed layer होती है, first time किसी में ब्रायोफाइटा में, algae में नहीं है, content chlorophyll AB, दोनों में ही chlorophyll AB होता है, और दोनों यह aerobic respiration show करते हैं, तो इस question के according algae, ब्रायोफाइटा से किस चीज़ को रखने में भीन है, उसके according answer क क्या होगा, first, तो answer will be first, अच्छा question next आप देखिएगा, question number 34, pyranoyd storing starch as reserve of food are seen in, तो अपने बात के भी pyranoyd किस में होता है, green algae के अदर होता है, अब यहाँ पर जो भी option green algae का है, ब्रायोफाइटा हो जाएगा, तो walvox, fucus polycyponia नहीं हो सकता, क्योंकि walvox green है, यह brown है, यह red है, सारगेसम, एक्टोकारपस नहीं हो सकता, brown है, इस्पाइरोगारा, क्लेमाडोवनास, यूलोथ्रिक्स, बिल्कुल correct answer है, यह तो green algae के अंदर होगा, यह anthoceros के अंदर होगा, तो आप समझ सकते हैं कि answer इसका क्या हो गया, third, जिलेडियम ग्रेसिलेरिया नहीं हो सकता, red and brown हो बिल्कुल, तो next question देखेगा, question number 35, पाइरणोड are present in of most of the member of chlorophyce, जो chlorophyce है, जो हरे शिवाल है, उनमें पाइरणोड कहां पर होते हैं, तो पाइरणोड का मतलब कहा है, जहाँ पे food store हो रहा है, और यहाँ पे food store हो रहा है, और यहाँ पे food store हो रहा है, वो किस में होगा, second, next आप देखेगा, question number 36, फ्लेजिलेटेड एसेक्सल स्पोर are absent in, बिल्कुल, वह अपन यह कहते हैं कि फ्लेजिला एक तो BGA में नहीं हो, red algae में नहीं होता है, बिल्कुल, उसके लिए आपन बात करें कि, सेक्सल स्पोर में तो इस्पारोगरा में भी नहीं होता है, यहाँ आप दो नहीं होगा, answer will be second, next question देखेगा, question number 37, वेजिटेटिव रेप्रोड़क्शन इन मोस प्लांट, देखेगा, वेजिटेटिव रेप्रोड़क्शन इन मोस प्लांट परफोर्म भाई, जो मोस है, उसमें वेजिटेटिव रेप्रोड़क्शन कैसे होगा, फ्रेग्मे प्लांट बोड़ी है, आपन यहाँ पर कह सकते हैं, वेजिटेटिव रेप्रोड़क्शन इन मोस प्लांट बोड़ी है, अपनी यहाँ पर डिसकस कर देते हैं, प्राइफाइटा का प्लांट बोडी तो जो लो़र ब्राइफाइट है लोर ब्राइफ़हर्ट में लिवर्वप मार्केंशिय वगएरा हां तो लिवर्वप में आप जानते हैं कि थालस और राइज़ोड वो यूनिसंतों होते हैं अनब्रांजड की प्लांड बोड़ी उती है जैसे आपको वहां रिक्सिया का मारकेंशिया थलस दिखा रखा है और उसमें यूनिसल्दर आप समझ सकते हैं और अनब्रांजड राइजोड बता रखें और जो मोसेज होते हैं तो मोसेज में जो स्ट्रक्चर होती है stem like होती है leap like होती है और राइजोर्ड होते है लेकिन उनके जो राइजोर्ड है कि जो stem like leap like उस पर होती है ऐसे आपके राइजोर्ड होते हैं वो multi-cellular with oblique septa तिरिक पट्टों वाले होते हैं तिरिक उसमें septa होते हैं तो आप समझ सकते हैं कि यह आपके rhizoids हैं तो आप देखेगा कि यहां आपका आंसर और व्राइफाइट नहीं होगा जिम्नो स्प्रम तो पोसिबल ही नहीं है रूट स्टैम लीव होती है तो संप राइफाइट यानि मोसे आपका यहां पर आंसर हो जाएगा तो next आप देखिएगा question का answer third हो गया, answer will be third, next देखिएगा question, question number 39, presence of gamma cup, two rows of appendicular leaves on main plant body and branzed assimilatory filaments are characteristic of, तो यहाँ पर gamma cup पगरा का होना, यह सब character किसका होता है, markensia, वो lever word से related होता है, तो यहाँ पर आपका answer हो जाएगा, some lever word, सारे lever word में नहीं, हाँ, markensia, markensia होता है, तो answer आपका क्या हो जाएगा, some lever word, तो आप देखिएगे कि जो markensia का, thallus का diagram, ancient नहीं बता रखा है, बिल्कुल, तो markensia की जो dorsal surface होती ही, वहाँ पर आपके gemma cup लोकेटेड होते हैं, gemma cup में जो gammy, gammy बनते हैं, आप green multicellular asexual spore, जो हरी भवकोस की एलेंगे कि कलिकाई होती है, और आप समझ सकते हैं कि वहाँ आप से पुचा है कि two rows of appendicular leo zone man plant body and branch assimilatory filament, बिल्कुल, आर character of gemma cup की उपस्तिती हो गया, मुखे पादप सरी पर दो कतरों में उपांगी पत्तिय हो गई, इसमें साखित प्रकास संसलिसी तंतु का होना, ये किसक का character है, मारकेंशा को शो कर रहा है, बिल्कुल, नेक्स्ट आप देखेगा, अपन बात करते हैं, question number 40 की, ब्रायोफाइट को समाविशित क्या गया है, sporophyte is of longer duration, second option, dominant phase of sporophyte which is parasite, third option, dominant phase of gametophyte which produce spore, fourth option यहाँ पे है, small sporophyte phase and generally parasite on gametophyte, ये आपको हो जाएगा, बिल्कुल, देखेगा कि जो ब्रायोफाइटा होता है, उसका man plant body gametophytic है, एन phase होती है, gametophyte वो plant body होती है, जो mitosis के थुरू gamet produce करती है, बिल्कुल, और rhizoid, फिर sex organ आते हैं, वो भी haploid आते हैं, gamet बनते हैं, haploid बनते हैं, जब gamet fuse होते हैं, तो deployed and gigot, वहाँ से sporophyte cell की पहली cell हो गई, sporophytic generation की पहली cell, फिर वहाँ से आप जानते हैं कि जो food sita capsule form होता, वहाँ बिल्कुल, और वो dependent होता है, gametophyte, nutrition वहीं से लेता है, तो according discussion answer will be 4, 4 इसका बिल्कुल सही आता है, देखेगा बेटा, बहुत अच्छा, यहाँ पर सारे आपको questions करवाएं, और next lecture तो completely bribe fighter से related होगा, तो आप NCID से उसको देखने से पहले theory को अच्छे से पढ़िक हैं, और हम perfectly उसके सामने आपको एक theory थोड़ा सा समझाएंगे, फिर अप अच्छे रहें, मस्त रहें, और वीडियो को आधिक से दिक देखते रहें, अपने preparation को बहुत अच्छा रखें, NEED 2021 में आपको बहुत अच्छे से मलब super rank आपको लेनी है, thank you very much.